नमस्कार दोस्तों और सभी का चैनल पे स्वागत है और यह वीडियो बन रहा है यह वीडियो का टॉपिक जो है आपको पताई चल गया होगा थाम्नेल देखके तो यह वीडियो बनाना का में रीजन जो है क्योंकि लास्ट लिकेंड हमने जो वीडियो पोस्ट किया था जी ड बेस्ट है या वर्स्ट है तो यही क्वेशन का आंसर मैं आपको वीडियो के एंड में देने वाला हूँ मेरा ओपिनियन क्या है मैं डेफिनिटल आपको बताऊंगा लेकिन उसके पहले पूरा वीडियो अब जरूर देखना उसके बाद ही आपके दिमाग में जो कुछ भी क्लियर होने वाले तो चलिए वीडियो की तरफ वीडियो के शुरुवात करते हैं जो जी डवी के सी स्टार जो टेलिस्कॉप है अगर इसके टेकनिकल स्पेसिफिक की बात करें तो यह हमको मिलता है 50 mm का प्राइमरी जो लेंस है उसमें ट्रिपलेट लेंस है तो ट्रिपले ट्रिपलेट आता है एक जेड़ फीट का है आपको प्रोवाइड करने वाला है माक्सिमम और इसको पावर बंक से भी चार्ज कर सकते हो साथ में आप इसके साथ आपको प्रोवाइड किया सोलार फिल्टर अलसो तो और केरिंग केस बहुत अच्छा है मुझे बहुत अच्छा है उसके उपर हम लोग सीधा बात करतें तो बहुत सारे कमेंट आए हैं यह तैली स्कोप है क्या इसमें एस्पेनिटीटीटिटेड इमेज जिस प्रोडियूस करता है क्या बहुत सारे कमेंट आप इस वीडियो में मिलने वाले हैं तो पहली बात तो यह जो टेलि तो पहली चीज मैं डिस गिना देता हूं इस वी टेलिस्कोप के आपको अपना जो गिए तो पहली चीज इस टेलिस्कोप में या इस स्मार टेलिस्कोप में आपको इस में जो है मैंगनिफिकेशन फिक्स्ट है क्योंकि इसका जो फोकल लेंथ है 250 mm जो है और अपर चर जो है प्रोवाइड किया त्रिपलेट में है लेकिन अपर चर ट्रिपलेट में मल्टिकोटेड है और कंपनी ने पीछे यहां पर कोई आई-पीस नहीं है डेकेड़ी आई सेंसर लगा है उसके ओपर इमेज गिरता है और वही इमेज हमको वाइफाई का जो मॉडिल है और वह लेके हमको हमारे फोन है उसके ओपर हमको प्रोवाइड करता है जो लाइव प्रिव्यू बोल सकते हम लोग वह दिखा देता है और लाइव स्टैकिंग भी दिखा देता तो इसमें हम लोग जैसे ट्रैइश्टन टेलेस्ज़ोक में हम लोग पोकल एडिसर लगा लगा के वाइड फिल्ल अब्जेक्ट हम लोग देख सके या फिल्ट फिल्लो क्यों अधिकल गार्म करसके लिज़ा कोई उब्जिक्ट मैंगिफाइन नहीं कर सकते इसना मुद्दा जो लोगों ने नोटीस करवाया था कि यह हीटिंग होता है तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत यह हीट करता है क्योंकि एलेक्ट्रोनिक चीज है गैजट काइंड अफ चीज है इसके अंदर मोटर्स वगरह लगी है और सेंसर जो कैप्चर करता है वो भी थो थोड़ा बहुत हीट करता है क्योंकि एलेक्ट्रोनिक गैजट है तो हर एक चीज हीट करने वादा फोर जो अब्जेक्शन लिया गया या फिर निगेटिव पॉइंट हमको नोटीस कराया गया तो इसकी इमेजस में नॉइस आता है हां आज के डेट पर यह जो टेलिसकोप या इस कान्ड ओफ टेलिसकोप जो है वो इनिशेल स्टेजिस में आ काया से तो इतने इनकी सॉफ्ट्वर जो है या फिर इनकी स्टाकिंग जो है या पॉस्ट्रोसेशिंग्ण वाले जो सॉफ्ट्रेस जो है इनके वो इतने एडवांस निया लेकिन फ्यूचर में वीकान कि इससे भी अच्छा post processing हमको देखने मिल सकता है software update के बाद तो आज के date पर थोड़ा बहुत noise हमको देखने मिलता है थोड़ा बहुत heating देखने मिलता है तो यह चीजे हम लोग यही data हम लोग पीसी में लेके serial जैसे software या fix inside जैसे software उनमें post processing करके बहुत हद तक यह noise हम लोग control कर सकते हैं लेकिन default software है उसमें थोड़ा बहुत noise आपको देखने मिल सकता है क्योंकि इसका sensor size जो है थोड़ा चोटा है compare to अगर हम लोग बड़े-बड़े DSLR श्या CCD विगरा है तो इसमें कोई dedicated cooler विगरा नहीं है तो उसका size विगरा छोटा होने के विए से थोड़ा बहुत नौई समतों देखने मिल सकता है तो negative चीजों की बात होगी अभी है थोड़ा सा इसके advantages है कुछ positive बाते भी है उसके उपर बात करते हैं तो पहली चीज में बात करूँगा अगर हम लोग compare करते हैं इसको कंवेशनल एस्टो फोटगराफिक गीर से तो पहली बात मैं बोलूँगा यह बहुत compact है साइज में compare to हम लोग traditional जो गीर है उनके comparison में बात करूँगा तो second चीज इसको setup करना बहुत ही easy है इसके tripod के उबर आपको bubble level मिलता है तो उसको देख कि आप इसका tripod का level भी कर सकते हो साथ ही में app में भी support है जो calibration वाला चीज हम लोग करते है तो जब आप setup करते हो और जब आपका c star लग जाता है तो c star खुद ही बता देता है कि इसका level perfect नहीं है तो आप app में जाके इसका या फिर tripod को adjust करके इसको level कर सकते हो और app में आपको bubble level भी दिखाया जाता है तो उसको यूज करके आप लेवल कर सकते हो सेम चीज अगर हम लोग एस्टो फोटोग्राफिक गियर में लेकी जाते है तो पहले आपको tripod level करना होता है उसके बाद आपका mount लगाने के बाद उसका polar alignment होता है और उसमें बहुत fine adjustment होते हैं मैंने किया है मुझे पता है वो दर्द क्या है वो irritation level क्या अगर polar alignment exact नहीं होगा उसके आज पास थोड़ा बहुत भी issue होता है या फिर आपका tripod का level थोड़ा भी हील जाते है तो पूरा setup अपको फिर से करना पड़ता है और उसमें ना कम से में बहुत time जाता है मुझे पता है वो दर्द मैने सहा है और मैं irritated हो गया था वो चीज से तो it will take definitely time अगर कर सकते हो और इसका weight भी बहुत कम है अगर compare to other gear तो उनका weight कम से 10-15 kg तो चला ही जाएगा मेरे इसाब से तो यह hardly आपको 2-3 kg में तीन kg के अंदर ही पूरा setup हिलता है और single bag में आप carry कर सकते हो या फिर आपके rucksack में भी carry कर सकते हो it is easy कि कोई भी high altitude पे जाके भी आप deep skies तो photography कर सकते हैं कि same cheese आप traditional gear के साथ नहीं कर सकते हैं कि उनका weight इतना होता है उसके बाद आपको power tank लगता है तो बहुत difficult है और इसको हम लोग हमारे power bank से भी charge कर सकते हैं और important चीज आती है कि cost अगर मैं इसको compare करूंगा conventional astro photography year के साथ तो I can say 50-52,000 में यह आपको इंडिया में मिल 500 dollars की costing चल गए तो 500 dollars में आपको astro photography का smart telescope मिलना बहुत बड़ी बात है अगर हम लोग conventional astro photography कर रहे हैं तो उसमें हमारा जो gear का cost है कम से कम धाई लाग तीन लाग तक जाता है या फिर minimum भी बात करूं मैं तो mount यह वो चूटा मूटा attachment को पकड़ की कम से देड़ से दो लाग ज दोस्तों मेरा जो first preference रहेगा वो traditional astro photography को रहेगा reason क्योंकि वो दुख मुझे चाहिए वो irritation level मुझे चाहिए क्योंकि वही reason है क्योंकि बहुत सारे चीज़े हैं इन्वेस्मेंट कर दी है तो मैं first preference उसको ही दूँगा लेकिन अगर आपका जेग थोड़ा सा हलका है या फिर आपको उन चीज़ों में उतना investment नहीं करना या फिर इरिटेशन फ्री आइस्टो फोटोग्राफी करनी है तो definitely आप सीस्टार की तरफ जा सकते हो और मेरा जो next gear होगा उसमें additional as a backup मैं सीस्टार रखने वाला हूँ क्योंकि the result कभी-कभी आइस्टो फोटोगरिक गियर्स में कुछ ने कुछ अगर issue आता है तो as a backup मैं object रखूँ आइस्टो फोटोग्राफी गियर्स में issue आगया तो as a backup मैं उसको रखने वाला हूँ क्योंकि साड़े तीन-चार लाग इन्वेस्ट करने के बाद अगर 50,000 और इन्वेस्ट करके मैं और एक gear रख दू या फिर backup वाला setup रख दू तो मेरा जो आइस्टो फोटोग्राफी है उस राज का तो वह definitely वह successful होगा क्योंकि यह नहीं तो वह उसमें कोई ना कोई object मेरा miss नहीं होने वाला तो definitely इसमें भी इन्वेस्ट करना वर्थ इट है आज के डेट पे और अपडेट के साथ और अच्छी result यह सीस्टार हमको देने वाला है तो आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा और आपकी सवालों की जवाब अगर मिल गए होंगे तो definitely चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि आपकी सब्सक्राइब लाइक और कमेंट से मुझे भी motivation मिलता है definitely support करिये thanks a lot for watching love you all अभी मिलते हैं next वीडियो में bye bye thank thank you